लो पोटेंसी नहीं की हो क्या? लो पोटेंसी है क्या? Low latency. Hello hello दोस्तों, मेरा नाम है ब्रजेश और मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ vector chapter. Okay, good evening everyone, am I audible? Harshit Pandey, अच्छा आ गया। रोहित, सौरभ, गौरव जायसवाल, फोटोग्राफी क्रैज, ऐसा कैसा नाम है यार। Am I audible? Please reply. And is it clearly visible? Please tell me. Is it okay? Dilip Singh, capacitor chapter, uh, gradually, uh, upload होगा ताकि आप आराम से पढ़ें। Yes sir, you are audible. Okay, good evening. Okay okay okay, good. अच्छा हाँ, अ, फिर से जो लोग नया ज्वाइन कर, कर रहे हैं आज, चाहे वो टारगेट बैच के हो और चाहे वो इलेवेंथ के हो, आउटसाइडर हो, चाहे एडमिशन वाले हो, फर्क नहीं पड़ता। ज्ञान के लिए, अ, बिजनेस सब शुरू हो गया है, अलग बात है, मजबूरियाँ भी है इंडिया की। कोचिंग वालों ने ही संभाल रखा है एजुकेशन को, स्कूल कितना संभालता है ये आप लोगों को पता ही होगा और हम लोग भी जानते हैं। हाँ पिछले साल का है, लेकिन इस साल, अ, पिछले साल वाला, हाँ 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 हाँ, सो पिछले साल वाला, अ, उसमें उसके बाद फिर से इंटरैक्टिव बोर्ड वाला आ जाएगा, दिखेगा दिखेगा अभी धीरे धीरे अपलोड करेंगे और, अ, दिखेगा अभी। एनीवे फिलहाल अभी ये देख लेते हैं। तो जो लोग नए हैं टारगेट बैच के, इंफीरियर और इस तरह का कुछ फील नहीं करना है क्योंकि कोर्स सेम है और पढ़ाने में कोई अंतर नहीं आता। बल्कि मैं ये मान के चलता हूँ कि जो टारगेट वाले बच्चे हैं उनका बस थोड़ा सा एडवांटेज होता है कि they are familiar to the course formula and definition रटने वाला। बाकी ज्ञानवान के, ज्ञानवान वाले लेवल में तो इलेवेंथ वालों के बराबर ही होते हैं, ठीक है। बाकी नाम जानते हैं, फार्मूला जानते हैं, कुछ ट्वेल्थ वेल्थ वाला चीज़ें जान लेते हैं, इलेवेंथ वाला चीज़ें जान लेते हैं, तो ये होता है। और दूसरा एक और निगेटिव एस्पेक्ट क्या है टारगेट बैच का कि वो क्लास मिस करते हैं, उनको थोड़ा कभी-कभी बोरिंग लगता है, कभी-कभी लगता है कि I know it, ये क्यों बताया जा रहा है, क्या ज़रूरत है। तो यही रीज़न है कि जो फ्रेश टेंथ पास वाले पढ़ते हैं वो ज़्यादा अच्छा कर जाते हैं, क्योंकि उनके लिए नया होता है। और जो डेडिकेट हो जाता है उसके लिए, जिसको इंटरेस्ट पैदा होता है, जिसका, जिसका मैं खिलाड़ी भी हूँ और जो मैं चाहता भी हूँ। और कई बार मैं अक्सर अपने लेक्चर में यूज़ करता हूँ कि मैं IIT और NEET के लिए नहीं पढ़ाता, मैं पढ़ाता हूँ साइंस, मैं पढ़ाता हूँ लॉजिक्स, मैं पढ़ाता हूँ मैं करता हूँ ब्रेन की ट्रेनिंग, साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप करता हूँ। मेरा उद्देश्य कभी ये नहीं होता कि हाँ ये है कि इसी, इसी से बेस्ट करेंगे आप, है ना, ये टेंशन लेके एक बना के आ, हाँ ये भी, इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि एक टारगेट होना चाहिए, पर टारगेट को ध्यान रखो और उस पाथ पे चलो नहीं, वर्क मत करो, हार्ड वर्क मत करो, टीचर्स की बातें न मानो, पढ़ाई ना करो, इमेजिन ना करो, हाइपोथेसाइज ना करो, ट्रेनिंग ना लो, और मन में सोचो IIT निकालना है, NEET निकालना है, तो घंटा निकलेगा? नहीं निकलेगा। Okay Anuj, it's good to hear on this platform. नमस्ते। Okay, all listener now because teacher so really need this lecture, so please kindly request to upload. Okay, good good, ठीक है, I am going to do it. फिलहाल uh, आज जो मैं, जो लोग नए हैं, फिर से मैं रिपीट कर दूं, फिर से मैं रिपीट कर दूं, जो आज लोग नए हैं वो लोग पीछे से अपलोडेड वीडियोस, वीडियो अपलोड करूंगा, सारा शुरू से देखिए, कितना इंटरेस्टिंग मैं पढ़ाया हूं वेक्टर, और सारा देखते हुए भागते हुए फटाक से आके इसमें ज्वाइन कर लीजिए। हालांकि अभी भी ज्वाइन किए हैं और पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे वो इलेवेंथ के हों, चाहे वो टारगेट के हों, चाहे वो आउटसाइडर हों, मतलब I mean जो एडमिशन नहीं लिए हैं, सबके लिए वो, ये मेरा वाला लेक्चर तो पब्लिक जा रहा है, तो इसका ख्याल रखते हुए आगे बढ़ते हैं और किसी को दिक्कत होने नहीं दूंगा, लेकिन उनको थोड़ी बहुत दिक्कत होगी, थोड़ी बहुत दिक्कत होगी जो पीछे के क्लासेस नहीं देखे हैं। चलिए क्वेश्चन करते हैं। ओके, क्वेश्चन लिखिए, तो सभी लोग क्वेश्चन लिखिए, थोड़ा डिस्कशन किया जाए मजेदार।
और उस मजेदार डिस्कशन में हम लोग परसेप्शन बनाते हैं अपने पूरे साइंस की। हर क्वेश्चन से, हर पार्ट से रिलेट करके हम दुनिया को देख सकते हैं। This is beauty of science, है ना? This beauty of the topics, each topic of, of, physics at least. So okay, good. Sign लिखे, क्वेश्चन लिखे दो जरा। Which of the following set of forces, which of the following set of forces, come on, which of the following set of forces may give zero resultant force? Which of the following set of forces, which of the following set of forces may give zero resultant, may give zero resultant? हाँ चलिए, which of the following set of forces may give zero resultant? पहला 10 न्यूटन 6 न्यूटन, दूसरा 8 न्यूटन 8 न्यूटन, तीसरा 10 न्यूटन 2 न्यूटन 15 न्यूटन, चौथा 10 newton 10 newton 8 newton, fifth one 10 newton 10 newton 10 newton, six one 32 newton 24 newton 60 newton, सातवां 8 न्यूटन 4 न्यूटन 12 न्यूटन। क्या क्वेश्चन है? Dilip, you are ideal for me, thank you so much. 8 newton 4 newton 12 newton, 2 newton 6 newton 20 newton 3 newton.
आठ न्यूटन, आठ न्यूटन, आठ न्यूटन, आठ newton. And last one, tenth one is दस न्यूटन, चालीस न्यूटन, बत्तीस न्यूटन, दो newton. Come on, do it fast. सभी लोगों को बताना है कि यदि एक बॉडी पे, बल्कि ऐसे कह देते तो और अच्छा लगता आपको कि which of the following set of forces acted on a body may give zero resultant. Which of the following set of forces acting on a body may give zero resultant. कहने के लिए तो ऐसा लग रहा है कि ये क्या है, लेकिन इससे हम लोग बहुत सारा आइडिया लगाएँगे, है ना, बहुत सारी चीजें सीखने की कोशिश करेंगे। Come on. अच्छा Dilip, okay, you have become teacher. Sir आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का लेक्चर देखकर मुझे पूरा इलेवेंथ का आ गया। ओके ओके गुड। आप इसे, इसे भी अंदाजा लगा सकते हो कि इसका दिलीप का आप देखिए, अ, जो, हम्म, जो स्टेटमेंट है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से Harshit Pandey two five nine seven ten two five nine seven ten ten. Okay okay, answer is right I think. Harshit का तो सही लग रहा है यार। Ninth, the hope once again, कैसा कैसा नाम रखते हैं सब। Sonak, fifth one, only fifth one, only fifth one. अच्छा नाइन्थ भी, ओके नाइन्थ, नाइन्थ भी, ओके। एंड अच्छा, may give zero resultant and must give zero resultant, both are different thing, अलग अलग चीजें हैं, माइंड it, बातें अलग अलग हैं।
आपको बताना है कि एक बॉडी है, सपोज दिस बॉडी, इस पे फोर्सेस लग रहे हैं, डायरेक्शन नहीं दिया है, इसीलिए मे यूज हुआ है। मे मतलब दे सकता है जीरो। तो इस पे कभी दो फोर्स लग रहे हैं, दो फोर्स लग रहे हैं, तीन फोर्स लग रहे हैं, ऐसे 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 लग सकते हैं, ऐसे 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 कई तरीके से लग सकते हैं। बताना है कि मे गिव जीरो रिजल्ट है। मस्ट वाले में एंगल पता रहना चाहिए। यस, हाँ, you are right Krishna. Must वाले में हम तभी बता पाएंगे जब वो बताया जाएगा लग कैसे रहा है, है ना। Okay, come on, do it fast. सभी लोग जल्दी करो तभी तो आ, मैं बताऊंगा, नहीं कोई फायदा नहीं है। बहुत सारे बच्चे घर पे नहीं करते हैं, कुछ इधर उधर खुट खाट खिटपिट करते रहते हैं और सोचते हैं कि वो बहुत अच्छा सीख लेंगे। It's not possible. आपको करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, डूबना होगा, ठीक है, वो बहुत जरूरी है। फिफ्थ वाला कैसे हो गया, इसमें तो तीन वेक्टर्स हैं। चलिए चलिए इसका मैं दो तरीका बताता हूं, ठीक है। इसका मैं दो तरीका बताता हूं, दोनों मजेदार होगा आपके लिए, बड़ा मजा आएगा। सी हियर लुक, पहले तो ये एक तरीका थोड़ा आ, सिंपल सा रटने टाइप का तरीका लेगा। हालांकि मैं कभी रटने की बात नहीं करता, लेकिन फिर भी ध्यान से। आ, दो वेक्टर, दो वेक्टर या दो फोर्स या कोई कोई और दो क्वांटिटी जो वेक्टर क्वांटिटी हो, जीरो तभी होगा, दो की बात कर रहा हूं, जीरो तभी होगा जब मैग्नीट्यूड में बराबर हो गए और डायरेक्शन में अपोजिट, ठीक है। इसके अलावा दो वेक्टर के जीरो होने का कोई संभावना नहीं है। दो नॉन जीरो वेक्टर का नेट जीरो तभी होगा जब एक वेक्टर इधर एक वेक्टर इधर लगे और दोनों का मैग्नीट्यूड सेम रहे। इसके अलावा कोई संभावना नहीं है। तीनों कंडीशन में है, तीनों तीनों क्या बल्कि दो ही कंडीशन हुआ, वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम होना और डायरेक्शन में उल्टा होना, दोनों मस्ट है। दोनों में से एक भी वायलेट हुआ तो जीरो नहीं होगा। तो ये जीरो नहीं होगा, कैंसिल। ये जीरो नहीं होगा, कैंसिल। पर ये जीरो हो सकता है। अच्छा मैं है, मैं है तो जीरो हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, हो भी सकता है। आपको पता है, मैं बातचीत किया हूं, फिर से याद दिला दूं, दुनिया में कहीं पे भी मैं होना तो मे नॉट भी काट के लिख दोगे सही हो जाएगा, क्योंकि मे मतलब ही मे नॉट भी होता है। ओके, इंटरेस्टिंग पॉइंट है ना, तो ये भी, ये भी है। सो ओके, ये हो सकता है। तो दो की बात तो ऐसे ही खत्म हो गई कि मैग्नीट्यूड यदि अलग-अलग है तो जीरो हो ही नहीं सकता, और मैग्नीट्यूड सेम है तो जीरो हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। मान लीजिए आठ न्यूटन इधर और आठ न्यूटन इधर, दोनों एक ही तरफ लगे, साठ डिग्री पे लगे, साठ डिग्री पे, नब्बे डिग्री पे लगे, एक सौ बीस डिग्री पे लगे, एक सौ बीस डिग्री पे, तो नहीं होगा, उल्टा ही लगना होगा, उल्टा लगेगा तो जीरो होगा। Okay, I am look like Alakh Pandey, उसका तो बाल झड़ा हुआ यार, कुछ भी। एनीवे, सो, uh, ये अब तीन के बाद आते हैं, uh, दो का तो क्लियर हो गया। तीन वेक्टर्स हो, तीन फोर्सेस हो, तीन। अच्छा मैं फोर्स क्यों लेता हूं, ताकि फिजिक्स की फीलिंग आए। Vector vector symbols A B C D ऐसे करने से ऐसा लगता है मैथ्स पढ़ रहे हैं, ऐसा लगता है कोई हाइपोथेसाइज कर रहे हैं, इमेजिन करना पड़ रहा है। Okay, so it's not fair with physics at least. So ज्यादा अच्छा है कि मैं फोर्स फोर्स करूं, न्यूटन न्यूटन करूं, ज्यादा अच्छा रहेगा कि बात हो फिजिक्स की और वेक्टर पढ़ें। सो, तीन हो, चार फोर्सेस हो, चाहे चालीस हो, चाहे चालीस हजार हो, दो का तो हो गया, बाकी सब में क्या करना है वो समझने की कोशिश करो, ठीक है, ध्यान से। सबसे बड़े वाले को अलग करो, इनमें सबसे बड़ा वाला कौन सा है ये, और बाकी को जोड़ो। अभी फिलहाल तीन है तो बाकी दो हुए, चार होंगे तो सबसे बड़े वाले को लेंगे, फिर बाकी को जोड़ेंगे। यदि बाकी का जोड़, बाकी का एडिशन बड़े वाले के बराबर हो या ज्यादा हो तो जीरो पॉसिबल है। बड़े वाले को अलग करो जो सबसे बड़ा है, यदि और बाकी सबको जोड़ो, चालीस फोर्स हैं तो बड़े वाले को अलग करो और बाकी चाल उनतालीसों को जोड़ो। सौ वेक्टर हैं तो एक को अलग करो सबसे बड़े वाले को और बाकी निन्यानवे को ऐड करो मैग्नीट्यूड वाइज। यदि उस एक के बराबर हो या बड़ा हो, इसके ये बराबर हो या बड़ा हो तो जीरो पॉसिबल है, जीरो पॉसिबल है। और यदि छोटा हो गया तो पॉसिबल नहीं है।
छोटा हो गया तो पॉसिबल नहीं है। तो इतनी सी बात है, ये एक, एक, एक तरीका ये है। तो करते हैं, देखते हैं। 10 न्यूटन, 10 न्यूटन, 8 न्यूटन। अब आप कहेंगे सर सबसे बड़ा एक ठो कौन सा माने, तो 10 10 तो दो ठो है, तो एक, एक मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, एक मान लो और बाकी इनको जोड़ो। क्या इनका जोड़ इसके बराबर या ज्यादा है? हाँ, तो पॉसिबल है। अच्छा, आप कह सकते हैं कि सर ये तो रटने टाइप का कर रहे हैं, रीजन क्या है? तो चलिए मैं बता देता हूं। जब किसी बॉडी पर बड़ा वाला फोर्स लगता है ना, ध्यान से, माइंड इट, फील इट, जब किसी बॉडी पर, क्यों बड़ा वाला अलग करते हैं, जब किसी बॉडी पर बड़ा वाला फोर्स लगने लगता है ना, तो बैलेंस करने के लिए बाकी सब लगेंगे। 40 टोटल होंगे तो 39 लगेंगे इसको बैलेंस करने के लिए, 3 होंगे तो एक लगेगा तो 2 लगेंगे बैलेंस करने के लिए। तो यदि एक, जब एक लगने लगेगा सबसे बड़ा वाला जिसको बैलेंस करना है, अटेंशन, क्योंकि बड़े वाले को ही बैलेंस करने की बात होगी, तो जब बड़ा वाला लगने लगता है ना, तो टोटल इधर से चापते हैं उसको रोकने के लिए, चापा चापी मचाते हैं सब। ये इधर से चाप रहा है और बाकी सब इधर से चाप रहे हैं। यदि बाकी सब बैलेंस कर लिए, मतलब जुड़ गए और बैलेंस कर लिए तो जीरो, और यदि ज्यादा हो गए तो एंगल पे, एंगल पे, एंगल पे, एंगल पे, एंगल पे, एंगल पे लग के बैलेंस कर लेंगे। ज्यादा होंगे तो, यदि ये सब ज्यादा होंगे तो एंगल पर बैलेंस कर लेंगे, और यदि टोटल ऐसे ऐसे एक ही तरफ लग के बैलेंस कर लिए तो, तो भी बैलेंस कर लेंगे। लेकिन यदि कम हो गया तो क्या घंटा बैलेंस करेंगे? यदि मान लो ये ज्यादा है, अब पूरा बाकी सब इधर चापे पड़े हैं और तब भी इनका कम हो गया, this maximum oppose by all the remaining forces and vectors और वेक्टर्स। यदि एक बड़ा सा लग गया अब बाकी मैक्सिमम अपोज करके नहीं रोक पाए, तो कहेंगे ऐसा है भैया कि हम लोग एंगल उंगल लगा के चापते हैं तो और कम हो जाएगा। जब ऐसे ऐसे लगाए सभी तब नहीं रोक पाए इसको, तो क्या एंगल पे लगाओगे तो रोक पाओगे? नहीं। सो दिस इज वे, ये दिस अंडरस्टैंडिंग। इसका मतलब ये हुआ कि, अ, ये वाला, ये वाला एक लग रहा होगा तो ये दोनों एंगल पे, एंगल पे लगा के काम कर सकते हैं। अब ये बताओ, अब कहोगे सर तीनों बराबर है, कैसे करें, किसको बड़ा माने? एक को मानो बड़ा, बाकी को जोड़ो।
यदि बाकी का इसके बराबर हुआ तो भी बैलेंस हुआ, और बड़ा हुआ तो भी बैलेंस हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एंगल पे बैलेंस करेंगे, एंगल पे, एंगल पे। सो ये भी, ये वाला सबसे बड़ा ये है साठ न्यूटन, और इनका कितना हुआ छप्पन। चलो देख लो, बात आई गई। एक साठ न्यूटन लगने लगा, एक साठ न्यूटन फोर्स लग रहा है, और इधर से लग रहा है थर्टी टू और ट्वेंटी फोर, दोनों इधर चापे पड़े हैं उसके उल्टा, इस साठ का उल्टा चापे पड़े हैं इधर, तब छप्पन लगा पाए और सिक्सटी को रोक नहीं पाए। तो दोनों कहेंगे ऐसा है भैया कि हम लोग एंगल पे लगा के चाप के देखते हैं कि साठ को रोक पाते हैं कि नहीं। तो अभी तो छप्पन था ना, अभी इन दोनों का छप्पन था ना, एंगल बना लेंगे ना तो छप्पन से भी कम हो जाएगा। मैक्सिमम अपोज छप्पन था उनका, तब तो रोक नहीं पाए। तो क्या एंगल पे सोचोगे कि कोई एंगल वेंगल बनाएँगे तो रोक लेंगे? इसका मतलब ये संभव नहीं है। इसको देखते हैं, अच्छा ये वाला सबसे बड़ा है, इसको ऐड करते हैं। ये रहा बॉडी, इधर से बारह लगने लगा बड़ा वाला, और आठ चार बारह, तो क्या ये दोनों लगा के रोक देंगे कि नहीं? आठ इधर लगे, चार इधर लगे, लगा के रोक देंगे कि नहीं? ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, नो इशू, ओके फाइन, ये हो गया। सिमिलरली हियर, अब ये थ्योरी तीन के लिए नहीं, तीसरा नहीं होगा। अच्छा तीसरा नहीं है यार, हाँ तीसरा नहीं है, तीसरा नहीं है, तीसरा नहीं है। पंद्रह एक बार लगने लगा तो ये रोक नहीं पा रहे हैं, थर्ड, थर्ड नहीं है ना। ओके चलिए good Prateek, you are right. और ये तीन के लिए नहीं है, ये तीस चालीस चार पांच सब के लिए है। तो है तो बाकी सब चेक करो भाई, अब तो पढ़ा दिया, तीनों तुम लोग कर लो। चलो जल्दी से बताओ सभी लोग, सभी का आंसर आना चाहिए ये तीन के लिए, इस तीन के लिए सभी का आंसर आना चाहिए। किसका देखते हैं, कहाँ, यहीं पे? हाँ तो आऊंगा मैं।
जल्दी से अब ये तो अपने से कर लो। सिख, सिखाने के बाद जब मैं चार पांच तो सिखा देता हूं तो कुछ अपने से भी कर लो। सभी का आंसर आना चाहिए। गजब के गोबर है यार, बैठ। सब लोग बताओ ना। आठ नहीं होगा, नौ दस होगा। सौनक, शिवांश नौ दस, नौ दस होगा, नौ दस होगा। प्रज्ञा नौ दस होगा। गुड, चलिए नौ दस होगा। देखते हैं, बड़ा सबसे ये है और इसको जोड़े छह दो आठ तीन ग्यारह। जब बीस लगने लगे ना तो इन तीनों की औकात नहीं है कि रोक पाएंगे, ठीक है, कैंसिल। ये देखते हैं, तो अब तो सब बराबर है यार, तो किसी एक को बड़ा मान लो, बाकी सबको जोड़ो। तो ये जोड़ोगे तो या तो इसके बराबर हो जाए या बड़ा हो जाए। बड़ा हो जाएगा तो एंगल उंगल पे अपना बना के मैनेज करते हैं। बड़ा हो जाए बाकी सब बड़े हो जाएं तो एंगल पे मैनेज करते हैं, एंगल पे, इधर उधर एंगल पे। और बराबर हो जाए तो सीधा उल्टा मैनेज करते हैं। छोटा हो जाए तो संभव नहीं है, छोटा हो गया तब बड़े वाले को किसी भी कीमत पर रोक नहीं पाएंगे। इसको देखते हैं, ये चालीस सबसे बड़ा, तो इनको इनको जोड़ेंगे तो हो गया बयालीस दो चौवालीस। मैनेज एंगल पे कर लेंगे, गुड। तो ये भी हो गया और ये भी हो गया। हमें लग रहा है कि आप लोग समझ गए होंगे, किसी को कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा। और मैं कहा भी था कि जो लोग नए हैं उनको, अ, कोई दिक्कत नहीं होगा और सभी लोग, अ, सीख जाएंगे बड़े आराम से। तो ये है। एनीवे सो गुड, सभी लोग सीख गए होंगे। और कहिए तो दस दस न्यूटन का फोटो भी बना देते हैं किसी के लिए। अरे यार मैं दूसरा तरीका नहीं बताया, दूसरा वाला तरीका नहीं बताया, चलो दूसरा वाला तरीका बता देता हूं। दूसरे वाले तरीके के लिए एक आध एग्जाम्पल अलग से ले लेता हूं, है ना, ध्यान से। आ, दूसरे वाले तरीके के लिए एक आध एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं। कितना था, आठ और छह। दूसरा वाला तरीका मैं आप लोगों को नहीं बताया, इसलिए हमको थोड़ा अफसोस हो रहा है। आठ न्यूटन, छह न्यूटन, दूसरा आठ न्यूटन, आठ न्यूटन, तीसरा दस न्यूटन, दो न्यूटन, चार न्यूटन, और ये है बत्तीस न्यूटन, बारह न्यूटन, पचास न्यूटन। ध्यान से सुनना मेरी बात ना, आ, मैं अब बात कर रहा हूं सेकेंड वाले तरीके की, जो कहा था कि सेकेंड वाला और रिग्रेस होगा, ज्यादा इंफॉर्मेशन देगा। पिछला वाला तो केवल हम लोग ये बता पा रहे थे कि जीरो होगा कि नहीं होगा, लेकिन अब जो मैं बताने जा रहा हूं वो इंफॉर्मेशन और ज्यादा डिटेल देगा, वो और ज्यादा, ज्यादा बताएगा कि रियली में कहां से कहां तक होगा। ठीक है, सो अच्छा प्रोसेस वही है, तरीका वही है, पर रेंज निकालूंगा, उस रेंज में जीरो आएगा तो देगा, नहीं तो नहीं आएगा, नहीं देगा। ठीक है, चलिए तो सभी लोग देखें, बड़ा मजा आएगा। रेंज, रेंज कैसे निकालेंगे? नेट, एफ नेट का रेंज, एफ नेट का रेंज, एफ नेट का रेंज, सभी लोग देखें, एफ नेट का रेंज, चीजें कहां से कहां तक वेरी करेंगी वही मैं बताने जा रहा हूं। ठीक है, उसमें जीरो आएगा तो ठीक है, नहीं तो नहीं आएगा तो नहीं। जैसे सभी लोग देखें, फर्स्ट वन, हमेशा डायरेक्शन ना दिया हो वेक्टर का, केवल मैग्नीट्यूड दिया हो और रैंडम डायरेक्शन सिलेक्शन का आपके पास फ्रीडम हो, मतलब ये तब होता है जब मे होता है, और तब हम लोग मैक्सिमम फटाफट लिखते हैं। और मैक्सिमम का मतलब होता है कि सब फोर्स एक ही तरफ लिखे लगे, चार फोर्स हैं चारों एक तरफ, तीन फोर्स है तीनों एक तरफ, दो फोर्स है दोनों एक तरफ, तो चप जाएंगे एक ही तरफ। सो मैक्सिमम पॉसिबल इज 14 और मिनिमम इज डिफरेंस, दो के लिए मिनिमम इज डिफरेंस, तो कितना? दो। मतलब एफ नेट की वैल्यू दो से लेके चौदह तक होगी, न दो से कम होगी न चौदह से ज्यादा, संभव ही नहीं है। किसी बॉडी पर ये दो फोर्स लगाया जाए रैंडमली अलग अलग डायरेक्शन में, जीरो एंगल पे, जीरो एंगल पे एक डिग्री, दो डिग्री, तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, ऐसे कर एक सौ अस्सी डिग्री उल्टा, कितना भी एंगल पे लगाइए, कुछ भी लगा लीजिए, जैसे मन वैसे लगा लीजिए, इनका नेट वैल्यू आएगा दो से चौदह के बीच में। चौदह कहां से आया है? सबको जोड़ के। और ये दो कहां से आया है? डिफरेंस लेके। यदि मैं कहूं कि इन, इनका नेट एक संभव है कि नहीं, तो आंसर है संभव नहीं है। डेढ़ संभव है कि नहीं, तो आंसर है डेढ़ संभव नहीं है, क्योंकि पॉसिबल है दो या दो से ज्यादा, चौदह या चौदह से कम, पंद्रह भी पॉसिबल नहीं है, फोर्टीन पॉइंट वन भी पॉसिबल नहीं है, वन पॉइंट नाइन नाइन भी पॉसिबल नहीं है। हाँ, दो पॉसिबल है, दो पॉसिबल है और चौदह पॉसिबल है, और बीच में इनफाइनाइट नंबर्स हैं, सब पॉसिबल है, लेकिन दो से कम पॉसिबल नहीं है, चौदह से ज्यादा पॉसिबल नहीं है। तो बताइए जीरो होगा कि नहीं? तो नहीं, जीरो संभव नहीं है, जीरो है ही नहीं, जीरो संभव ही नहीं है, दो से कम संभव ही नहीं है। अगला बताओ, मैक्सिमम कितना? सिक्सटीन, और मिनिमम कितना? घटा लो, जीरो। इसका मतलब जीरो से लेकर, जीरो से लेकर सोलह तक, लेकर जीरो इज इंक्लूडेड, जीरो से लेकर सिक्सटीन तक पॉसिबल है। मैं ये कहूं कि इनका जीरो पॉसिबल है कि नहीं, तो आंसर है हाँ। वन, आठ आठ का एक न्यूटन पॉसिबल है कि नहीं, तो आंसर है हाँ। देखो ज्यादा इंफॉर्मेशन है, जीरो ही नहीं बता रहा हूं। आठ न्यूटन आठ न्यूटन का रिजल्टेंट एक न्यूटन पॉसिबल है कि नहीं, तो आंसर है हाँ। आठ न्यूटन आठ न्यूटन का नेट मे बी पॉइंट जीरो जीरो वन हो सकता है कि नहीं, पॉइंट जीरो जीरो वन हो सकता है, जीरो से ज्यादा और सोलह से कम। पॉइंट जीरो जीरो वन भी हो सकता है इनका, पॉइंट वन भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, दो तीन साढ़े तीन पौने चार रूट टू रूट थ्री सब हो सकता है। ध्यान दो, पंद्रह भी हो सकता है, सोलह भी हो सकता है, आठ न्यूटन आठ न्यूटन का रिजल्टेंट आठ भी हो सकता है, आठ न्यूटन और आठ न्यूटन का नेट आठ न्यूटन भी हो सकता है, फिफ्टीन पॉइंट नाइन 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 भी हो सकता है, फिफ्टीन पॉइंट नाइन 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 भी हो सकता है, है ना। तो और क्या, क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि अलग अलग एंगल, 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 एंगल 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 एंगल, तो ये है, है ना। तो हमें लग रहा है कि आप लोगों को पूरा समझ में आ रहा होगा, है ना, एक एक चीज। तो ये रेंज भी बता रहा है, ज्यादा इंफॉर्मेशन दे रहा है ये, ये ज्यादा इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये केवल जीरो नहीं बता रहा है। जीरो होगा कि नहीं होगा वो तो बता ही रहा है, ये तो ये भी बता रहा है कि और भी कुछ क्या होगा क्या नहीं होगा वो भी बता रहा है। हाँ, ये दिक्कत है अब आपके लिए, ये थोड़ी प्रॉब्लम है आपके लिए, है ना। ध्यान से, ध्यान से सुनो फिर से, तीन हो, चार हो, चालीस हो, चालीस हजार फोर्सेज हो, तरीका फिर से वही, बड़े वाले को अलग करेंगे और छोटे बाकी सबको जोड़ेंगे। बड़े वाले को जैसे पिछला वाला था, तरीका, तरीका थोड़ा सा वो, वो है, लेकिन ये रेंज बता रहा है। बड़े वाले को अलग करेंगे और बाकी सबको जोड़ेंगे, और जो बाकी सबको जो, अच्छा हाँ मैं बताना भूल गया यार, चाहे दो हो, चाहे तीन हो, चाहे चार हो, चाहे चालीस हजार हो, मैक्सिमम के लिए सबको जोड़ना है। तो मैक्सिमम बताओ कितना, दस, दो बारह, चार सोलह। मैक्सिमम के लिए तो सबको जोड़ना है। और क्यों जोड़ना है? मैक्सिमम तब होता है जब सब वेक्टर सब फोर्सेस एक ही तरफ लगते हैं, एक ही तरफ लगते हैं, तो मैक्सिमम का तो जोड़ है। दिक्कत मिनिमम वाले में आएगी, तीन तीन चार पांच छह फोर्सेस होंगे तो दिक्कत मिनिमम वाली आएगी। और मिनिमम वाले को समझा रहा हूं, फोकस करके सुन लो। बड़े वाले को हमेशा अलग करेंगे, बाकी सबको जोड़ेंगे, और बाकी सबका जोड़ ही बड़े वाले में से घटाएंगे। इसको मत घटा देना, बड़े वाले में से ही बाकी सबके जोड़ को घटाएंगे। और यदि पॉजिटिव मिला, पॉजिटिव मिला तो वो मिनिमम है, जीरो मिला तो जीरो मिनिमम है, और निगेटिव मिला तो तुम्हें जीरो कहना होगा, क्योंकि नेट मैग्नीट्यूड निगेटिव नहीं होता, एंगल पे बैलेंस करके जीरो करते हैं, मे बी ऐसे है ना। तो ये समझने की जरूरत है, उसको मोड़ लेना होगा फिर जब निगेटिव आएगा तो, और फिर वो चला जाएगा पॉजिटिव की तरफ। तो एक तो ये ध्यान देना है। तो क्या, क्या करना है तब, बड़े वाले को अलग करना है बाकी सबको जोड़ना है, बाकी सबको जोड़ना है, केवल एक अलग रहेगा बड़ा वाला मान के, और इसको घटाना है, चार दो छह, मिनिमम फोर। पता है इन दोनों की बात, इसकी बात की जाए क्वेश्चन की, कि बताइए इस सेट ऑफ फोर्सेस का क्या तीन न्यूटन पॉसिबल है? आंसर है नो। यदि कोई कहे कि इसका तीन न्यूटन पॉसिबल है, तीनों फोर्स लग रहे हैं, इतने मैग्नीट्यूड के तीन फोर्स एक बॉडी पर लग रहे हैं, क्या मिनिमम तीन, क्या तीन न्यूटन नेट हो सकता है? आंसर है नो, क्योंकि मिनिमम चार हो सकता है, मैक्सिमम सोलह। अच्छा हाँ, इनका मिनिमम, सॉरी, इन तीनों फोर्सेस का क्या नेट पांच न्यूटन हो सकता है? मे बी, मे बी है, सकता है। तो क्या ये पांच न्यूटन हो सकता है? पांच न्यूटन दे सकते हैं? आंसर है यस, आंसर है यस। चार से लेके सोलह तक। अच्छा थ्री पॉइंट एट हो सकता है इनका मिलाकर, three point eight, no no. Zero newton हो सकता है? No no, zero newton, zero newton no. क्या बीस न्यूटन हो सकता है? नो नो, बीस न्यूटन नो। क्या, क्या रूट टेन न्यूटन हो सकता है? Root ten, root ten newton हो सकता है? रूट टेन न्यूटन हो सकता है? नो, थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, root ten newton three point something आएगा। क्या रूट ट्वेंटी न्यूटन हो सकता है? रूट ट्वेंटी, यस, चार से थोड़ा ज्यादा होगा, हो सकता है। रूट ट्वेंटी न्यूटन यस हो सकता है। क्या ये आप लोग नहीं बता सकते हैं जीरो हो सकता है कि नहीं, या कुछ हो सकता है कि नहीं? जल्दी कम ऑन, ये अपने से करो, ये अपने से करो फटाक से, ये वाला अपने से करो फटाक से, come on do it fast, जल्दी। मैक्सिमम पता है कितना, सबको जोड़ लेते हैं, दो दो चार, ninety four, maximum is ninety four और मिनिमम इज हाउ मच? कैसे करेंगे मिनिमम? सबसे बड़े वाले को अलग करते हैं, ठीक है, और इसको जोड़ते हैं, तो कितना हुआ ये? चौवालीस।
और इसी को, ये जो बाकी सबको जोड़ते हैं इसी को बड़े वाले में से घटाते हैं, कितना आएगा? सिक्स। क्या इनका सबका मिला के पांच न्यूटन नेट हो सकता है? क्या इनका सबका मिला के पांच न्यूटन नेट हो सकता है? आंसर है नो। तीन न्यूटन हो सकता है? नो। जीरो न्यूटन हो सकता है? नो। अच्छा, दस न्यूटन हो सकता है? यस। पैंतालीस न्यूटन हो सकता है? यस। नब्बे न्यूटन हो सकता है? यस। सौ न्यूटन हो सकता है? नो। हमको लग रहा है कि आप लोग समझ गए होंगे, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो क्या आप लोग एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो मैं दे रहा हूं वो कर सकते हो? अच्छा हाँ, आप लोगों को ये ज्यादा इंफॉर्मेशन दे रहा होगा, क्यों? ये तो केवल जीरो नहीं बता रहा है, ये तो और भी बता रहा है। जीरो तो बता ही रहा है, ये, ये तो बता रहा है कि जीरो हो सकता है कि नहीं। इसके अलावा ये भी बता रहा है कि कुछ और क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या नहीं हो सकता है। तो सभी लोग जरा इसका बताएं, इसको एक क्वेश्चन देता हूं, आप लोग बताएं, इसके बाद आगे बढ़ जाएंगे क्योंकि आप लोग सीख चुके हैं। जल्दी से, दस न्यूटन और बीस, चौबीस न्यूटन और तीस न्यूटन। हाँ, आपको बताना है ये जो सेकेंड वाला तरीका है उससे, फर्स्ट वाले तरीका तो, फर्स्ट वाला तो तरीका जीरो के लिए था ना। आपको बताना है कि इनका नेट पांच न्यूटन हो सकता है कि नहीं, चार हो सकता है कि नहीं, जीरो हो सकता है कि नहीं, पचास हो सकता है कि नहीं। जल्दी कम ऑन, जल्दी से रेंज निकाल के बात करो, रेंज निकाल के हमसे बात करो, come on do it fast. और एक और, बल्कि एक और स्टार मार्क, दो न्यूटन, दस न्यूटन, छह न्यूटन और एक न्यूटन, नहीं, अ, चार न्यूटन। कम ऑन जल्दी, come on, come on do it fast. दो क्वेश्चन आपके सामने और आपको बताना है कि इनके रिजल्टेंट एक न्यूटन हो सकता है कि नहीं, जीरो हो सकता है कि नहीं, पचास हो सकता है कि नहीं, बीस हो सकता है कि नहीं। कोई कुछ पूछेगा तो कैसे चेक करोगे? Come on do it fast, come on. Minus नहीं, माइनस आता है तो जीरो लिखना है वहां पर, यही गड़बड़ कर रहे हो। सुरीप आपका गलत हो गया, शिवांश आपका गलत हो गया, सौरभ आपका गलत हो गया।
माइनस आएगा तो जीरो लिखना है, भूल गए तुम लोग। मैग्नीट्यूड नेट कहां सुने हो माइनस यार, नेट का मैग्नीट्यूड कहीं माइनस होता है? माइनस आया होगा पर क्या लिखना है, जीरो। चलिए मैं करता हूं, इसको देखता हूं और बातचीत करता हूं। एफ, एफ नेट कहां से कहां तक, एंड दिस एफ नेट कहां से कहां तक, यही बात हो रही है। रियलाइजेशन है फिजिक्स की। अच्छा हाँ, जो आज पढ़ रहे हैं उसको रियल लाइफ में यूज करना। कहीं फील्ड ट्वेल्थ में फील्ड पोटे-, पोटेंशियल, अ, वेक्टर क्वांटिटी में torque, dipole moment, momentum, velocity, acceleration, displacement, possibilities, बहुत कठिन क्वेश्चन बना सकता हूं मैं इसी पे बेस्ड जो मैं आपको सिखा रहा हूं, ठीक है। तो अभी फिलहाल बस सिखा रहा हूं। चलो देखते हैं। आ, जोड़ तो कितना आ रहा है, मैक्सिमम तो एक ही तरफ लगेंगे तो मैक्सिमम हो जाएगा तीन तीन छह, sixty four, sixty four, sixty four. Minimum करना है ना, कहां से कहां तक वेरिएशन की बात हो रही है। नेट, नेट का magnitude, mod, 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 not negative, mod. So देखते हैं कैसे करना होगा। हम लोगों को सबसे बड़ा लेना होगा और इनको जोड़ के यही घटाना होगा। बड़े में से ही बाकी सबको जोड़ के घटाना है। तो बड़े जिसको जोड़े चौंतीस आया तो चौंतीस को घटाना है। यदि चौंतीस को घटाए निगेटिव आया तो जीरो कहेंगे, जीरो आया तो जीरो कहेंगे, और पॉजिटिव आया तो वही पॉजिटिव कहेंगे। फिर से सारे को जोड़ के घटाएंगे, निगेटिव आया तो जीरो कहेंगे, जीरो आया तो जीरो कहेंगे, पॉजिटिव आया तो उतना पॉजिटिव। इससे पहले पॉजिटिव ही आ रहा था, तो बताओ निगेटिव माइनस फोर आया है तो यहां पे जीरो लिख दिए। इसका मतलब इसका मैग्नीट्यूड जीरो से लेकर चौसठ तक है। इसका मैग्नीट्यूड जीरो से लेकर सिक्सटी फोर तक है। तो बताओ इनका जीरो संभव है कि नहीं? तो आंसर है यस। एक न्यूटन संभव है कि नहीं? आंसर है यस। पॉइंट फाइव न्यूटन पॉसिबल है कि नहीं? पॉइंट फाइव, यस। बीस न्यूटन, यस। पैंतीस, यस। साठ, यस। चौसठ, यस। पैंसठ, नो। पैंसठ नो। सिक्सटी फाइव नो।
तो क्या इसका नहीं बता दोगे? अब तो सीख गए होगे सभी लोग, इसका आंसर अब सही सही दे दें। Come on do it fast, जल्दी से इसका आंसर सभी लोग दे दें। Just do it fast, come on, इसका आंसर दे दो ताकि डिटेल इंफॉर्मेशन हमारे पास हो, केवल जीरो का इंफॉर्मेशन ना हो हमारे पास, जीरो का इंफॉर्मेशन ना हो, डिटेल इंफॉर्मेशन हो। सुरीप zero minimum for second, maximum बाईस, गुड। बाकी सब जल्दी करो यार, पढ़ाने का कोई फायदा नहीं होता। हमको लग रहा है कि दो चार बच्चे बस पढ़ते हैं। Maximum twenty two, minimum zero, good. Okay चलिए मैं करता हूं, आ, जोड़ लेता हूं सबको। छह चार दस, दस बीस, दो बाईस, twenty two, twenty two maximum. Maximum में तो कोई दिक्कत लफड़ा ही नहीं है, कुल को जोड़ लो, है ना, सारे को जोड़ लो, कोई नो इशू, सब एक तरफ लगेंगे मैक्सिमम का। दस लोग हैं, कार जब कार बंद हो जाती है सभी लोग एक तरफ चापते हैं पूरा। छोटे पे पढ़े होंगे कि आ, एक बहेलिया था, जाल लगाया था उसमें और कबूतर फंस गए थे, तो अब फड़फड़ा रहे थे, चारों इधर उधर उड़ रहे थे, जाल को खींच नहीं पा रहे थे, बहेलिया उधर से दौड़ते हुए आ रहा था। तो कबूतर का एक लीडर था, वो बताया कि सभी लोग एक डायरेक्शन में उड़ने की कोशिश करो, फोर्स लगाओ तो जाल लेके उड़ जाओगे, है ना, रैंडम इधर उधर से नहीं। तो कितना उस समय भी यही बात थी जो मैं आज हम लोग देख रहे हैं। एनीवे, सो मिनिमम वाला दिक्कत है हम लोगों के लिए। सो मिनिमम सबसे पहले एक बड़ा सा इसको अलग करते हैं, और फिर देखते हैं जो सबको जोड़ते हैं, इसको इसको कितना हुआ भाई, छह चार दस दोबारा, बड़े वाले में से ही घटाना है, उल्टा मत कर देना, बड़े वाले में से ही घटाना है। तो कितना हुआ, ये बारह है, तो दस में से बारह घटाओ, माइनस दो, माइनस नहीं होता, जब माइनस आए तो वहां पे जीरो लिखना है। तो बताओ इनका पॉसिबिलिटी, इन चार फोर्सेस का जीरो पॉसिबल है कि नहीं? आ, सर प्लीज बता दीजिए कोचिंग कब तक खुलेगी? आ, ये हम लोग के बस में नहीं है, मैं कई बार बोल चुका हूं, फिर भी आ, सुनने में आ रहा है कि उन्नीस बीस तक खुलेगी, ऐसा सुनने में आ रहा है मोस्ट प्रोबेबली। ये हम लोग के हाथ में नहीं है, ये योगी जी के हाथ में है। तो कितना हो गया ये, आ, माइनस दो या जीरो। तो मैं कहूँगा इन दोनों, इन चारों फोर्स का, ये चारों फोर्स एक बॉडी पर लग रहे हैं, जल्दी से बताओ क्या जीरो पॉसिबल है इनका? May be zero, yes, may be point one newton. देखो ये सारे फोर्सेस का क्या पॉइंट वन न्यूटन पॉसिबल है? पॉइंट वन न्यूटन, आंसर है यस। क्या रूट टू न्यूटन पॉसिबल है? रूट टू, यस। क्या root, root seven newton possible है? यस। क्या, क्या बीस न्यूटन पॉसिबल है? यस। क्या बाईस न्यूटन पॉसिबल है? यस। क्या ट्वेंटी टू पॉइंट वन? नो। अब देखता हूँ कितने लोग आंसर करते हैं। इन चार फोर्सेस का, इन चार फोर्सेस का जल्दी से बताओ रूट एट्टी न्यूटन पॉसिबल है कि नहीं? रूट एट्टी। इन चार फोर्सेस का एक बॉडी पर लग रहे हैं, चारों फोर्स एक बॉडी पर एक्ट कर रहे हैं। जब चार आदमी फोर्स लगा रहे हैं, मैं इधर से लगा रहा हूं, कोई उधर से, कोई इधर से, ऐसे रूट एट्टी न्यूटन पॉसिबल है कि नहीं? Come on, root eighty newton is possible और नॉट? कम ऑन, सभी लोग आंसर करें। Come on, do it fast. Root eighty newton possible है कि नहीं? सभी लोग आंसर करें। शिवांश प्रताप कर रहे हैं कि नो, उनको लगा कि रूट एट्टी का मतलब एट्टी होता है। शिवांश को लगा कि रूट एट्टी का मतलब एट्टी होता है जो बाईस से ज्यादा है। अरे गोबर राम, इसको यदि आप, अ, निकालेंगे तो ये कितने के करीब में आएगा? हम्म, नौ से थोड़ा सा कम है। ये क्या है? ये, ये नौ से थोड़ा कम ही है, बाईस तक संभव है, आ, नौ से थोड़ा कम संभव नहीं है, हैं? सो हमें लग रहा है, तो क्या आंसर है? यस, पॉसिबल। तो हमें लग रहा है कि आप लोग सीख गए और इसका ध्यान रखिएगा। जल्दी से थोड़ा सा कुछ और भी पढ़ लेते हैं, नहीं तो पता चला कि आज हम लोग यही पढ़ते रह गए। Addition of two vectors, two vectors of equal magnitude. हाँ, addition of two vectors of equal magnitude. Come on, कम से कम आज तो ये भी देख लें जल्दी। Addition of two vectors of equal magnitude.
Addition of two vectors of equal magnitude, मतलब दो वेक्टर, एक वेक्टर ये हो ए और एक वेक्टर बी हो, और दोनों, दोनों का मैग्नीट्यूड मान लेते हैं, आ, कितना ले लें, एल ले लें, लेंथ एल टाइप का, एल एल। तो दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड बराबर है, वेक्टर बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि डायरेक्शन अलग-अलग है। दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड बराबर है पर वेक्टर बराबर नहीं है क्योंकि, अ, अ, डायरेक्शन अलग-अलग है, है ना। अब ये बताओ कि क्या इसका नेट हमारे पास है? नेट निकाल सकते हो सभी लोग, आपके पास फार्मूला है, एडिशन पढ़ा चुका हूं, जो टारगेट बैच के हैं उनके पास भी फार्मूला है। इसका फार्मूला है under root A square plus B square plus two A B cos theta. Come on do it fast, come on जल्दी डू इट फास्ट। फार्मूला है under root A square plus B square plus two A B cos theta. Net, इन दोनों वेक्टर का नेट का मैग्नीट्यूड बताना है। Come on do it fast, जल्दी। पीएचडी करवा रहे हो क्या? हाँ हाँ पीएचडी करवा रहा हूँ, हाँ जल्दी, come on do it fast, come on. कोई किसी के पास आंसर आया? किसी के पास आंसर आया? जल्दी करो आंसर। पीएचडी वही जानता होगा, हमको लगता है उसको भी नहीं मालूम होगा, गजब है। <laughs> पीएचडी का मतलब तो डॉक्टर ऑफ फिलोसफी, शायद तुम भी जानते होगे गौरव, उसको मैं हाइड कर दिया। वो किसी कोचिंग, कोई कोचिंग वाले आके डिस्टर्ब कर रहे हैं। L1coaching के ग्रोथ से और यहाँ के, अ, उससे घबरा रहे हैं। बहुत सारे इस, बहुत सारे चैटिंग, चैटिंग, अ, स्पैम चल रहा है इस समय इंडिया में, बहुत सारे लोगों को बीच-बीच में, अ, इंटरफेयर करते हैं ना, तो इसमें भी आ रहे होंगे सब, सो नो, नो इशू। हिमांशु ये भी एक तो नया आ गया साला, जल्दी चलो मैं देखता हूं, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, है ना। आ, फार्मूला आर वेक्टर नेट, जो ए प्लस बी का दो वेक्टर का एडिशन है। पहले बहुत सारे बच्चों को तो लिखना नहीं आता, आर नहीं बल्कि मैग्नीट्यूड लिखना है, ए प्लस बी नहीं, A vector A plus vector B का मैग्नीट्यूड लिखना है, और तब उसके बाद लिखना है अंडर रूट, जो फार्मूला है उसको लगा रहा हूं, under root A square plus B square, A square plus B square plus two A B cos theta. ठीक है, इसका रिजल्ट आया two L square plus two L square cos theta. फिर इसका रिजल्ट आया टू एल स्क्वायर ब्रैकेट में वन प्लस कॉस थीटा। हमारे पास इस तरह के एक्सप्रेशन बहुत सारे जगह आएंगे। इसका एक फार्मूला है, इसका एक फार्मूला है जो सभी लोगों को यूज करना चाहिए। ट्रिग्नोमेट्री में मैथ्स में पढ़ते हैं, लेकिन जो बच्चे नीट के होंगे, पीएमटी के होंगे, उनका थोड़ा मैथ से नाता छूट जाता है, इसलिए फिजिक्स में दिक्कत होती है, क्योंकि फिजिक्स में बहुत ज़्यादा मैथ्स है। फार्मूला है कॉस थीटा, खासकर कॉस टू थीटा का फार्मूला है, कॉस टू थीटा बराबर two cos square theta minus one भी होता है, one minus two sine square theta भी होता है, और cos square theta minus sine square theta भी होता है। ठीक है, ध्यान देने वाली बात है, यहां पे टू थीटा है तो रिजल्ट थीटा में है, थीटा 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 थीटा। यदि यहां पे केवल, मतलब यहां का आधा है, आधा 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 आधा, तो यदि यहां पे थीटा हो, टू थीटा की जगह थीटा हो, तो यहां पे theta by two, theta by two, theta by two, theta by two. यहां पे फोर थीटा हो तो, यहां पे फोर थीटा हो तो two theta, two theta, two theta, two theta.
अब हमारे ऊपर है कि इन तीनों में से वो कौन सा यूज करें जिससे ये, आ, ये थोड़ा कैंसिल हो जाए। तो देखो ऐसा यूज करो इसका फॉर्मूला कि वन के साथ कैंसिल हो जाए। तो कौन सा यूज करोगे, ये वाला यूज करोगे क्या? देखो माइनस वन होगा तो कैंसिल हो जाएगा ये। तो देखो under root two L square one plus इसकी जगह, इसकी जगह ये वाला यूज कर रहा हूं। यदि ये थीटा है तो ये देखो क्या है, two cos square theta by two minus one, got it. इसको छोड़ ही दो तुम, तब माइनस वन और प्लस वन कैंसिल, तुम्हें रिजल्ट मिलेगा under root four L square cos square theta by two. अच्छा हाँ, ये फॉर्मूला है, इसको आपको याद रखना है ये, ओके। ये, ये फॉर्मूला है, इसको आपको याद रखना है। और रिजल्ट आ गया two L cos theta by two, result है ये। सर कैसे दो वेक्टर हमेशा कोप्लानर हुए? अरे ये सब आएगा, आगे आएगा यार, फिर से, फिर से देखेंगे। दो वेक्टर से एक प्लेन तो बना ही सकते हो ना, दोनों का टेल एक जगह लेके चले आओ। एनीवे सो ये रिजल्ट है, दो, दो का ये रिजल्ट है, ध्यान से इसको कहीं भी यूज भी कर सकते हैं। दो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो और एंगल थीटा हो, उनका नेट होता है two L cos theta by two. और जानते हो जब डिफरेंस लेते हैं दो वेक्टर, दो वेक्टर जब उनका और थीटा एंगल पे हो तो उनका डिफरेंस मतलब सब्ट्रैक्शन मतलब vector A minus vector B चाहे vector B minus vector A, उनका रिजल्ट होता है two L sine theta by two होता है, है ना। तो अभी तो आप कहेंगे कि sir sine theta by two वाला कैसे आ गया, तो हिंदी मीडियम में भी पढ़ाइए प्लीज। तो कब तक हिंदी में चलते रहोगे? कुछ बनना है तो इंग्लिश वाला, और वैसे भी यार हिंदी ही बोल रहा हूं मैं, इंग्लिश कहाँ बोल रहा हूं। तुम्हें, तुम्हें पता नहीं कहाँ से अभिषेक कुमार गुप्ता, तुम्हें इंग्लिश कहाँ से लग रहा है, हमको तो ये भी नहीं समझ में आ रहा है। तुम ऐसा तो नहीं है कि हिंदी भी नहीं जानते हो और हिंदी मीडियम बोल रहे हो।
एनीवे, तो हमें लग रहा है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इसका नेट दिखा दे। अच्छा, एक और शॉर्टकट मेथड बताएं आपको याद रखने के लिए कि ये क्या होगा शॉर्टकट। ये अच्छा, ये तो, ये तो लेमैन अप्रोच है, है ना। ये तो वो अप्रोच है जो जनरली फार्मूला से सब जगह किया जाता है, जिसे जनरल अप्रोच बोलते हैं, लेमैन। दुनिया में हर क्वेश्चन को कई नजरिए से, कई तरीके से देखा जा सकता है। हो सकता है कि कोई ऐसा क्वेश्चन हो कि कई तरीका ना हो, एक ही हो, लेकिन ब्रेन की ट्रेनिंग के लिए आपको ट्राई करना चाहिए। तो हमें लग रहा है तो क्या करें तब, छोटा छोटा तरीका, छोटा तरीका, ध्यान से, ये रिजल्ट आ चुका है। दो, दो इक्वल मैग्नीट्यूड के वेक्टर्स थीटा एंगल पे हो, वेक्टर दोनों बराबर नहीं है, केवल मैग्नीट्यूड बराबर है। तो ये, ये रिजल्ट ये आया है ना। अब मैं इसको छोटा तरीका बता रहा हूं, बल्कि याद भी करने के लिए ध्यान से मेरी बात सुनना, बड़ा मजा भी आएगा। और तब आपको ये शायद ये भी जरूरत ना पड़े जो ये फार्मूला बताया हूं, ये फार्मूला को नोट कर लेना जो अभी बताया हूं ये, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी जगह यूज होगा ये। हाँ जरा देखो तो, एक तो ये है और एक तो ये है, ये भी बी है, this is also B, this is B and this is A. Net ये है जिसकी आर की बात हो रही थी, this is A plus B, right, यही निकालना है। यदि आप सिमेट्री नहीं जान पाए फिजिक्स में, फोकस, यदि आप सिमेट्री का यूज करना नहीं आया, सिमेट्री नहीं सोच पा रहे हो, पूरी सिमेट्री ही यूज करके दुनिया में डिस्कवरीज हुई हैं। जितने भी लॉज पढ़ते हो, almost, not all, almost symmetry का यूज है। जितने भी फेनोमेना है, फार्मूला है, है ना, तो सिमेट्री को ध्यान रखना होगा। तो इसका मतलब साफ है, यदि दो वेक्टर अपना अपना डायरेक्शन लिए हुए थीटा एंगल पे हैं तो ऑब्वियस ही बात है इनका नेट, इनका रिजल्टेंट सिमेट्रिकली बीचों बीच होगा। Come on, do it fast, in mind processing, इसको अपने माइंड में करो जल्दी से, जस्ट ग्रास्प it.
सो, कितने एंगल पे होगा? थीटा बाई टू पे होगा और ऐसे थीटा बाई टू पे होगा। एंगल बीचों बीच होगा, लेकिन ये बीचों बीच केवल कब होगा? जब दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा। यदि मैग्नीट्यूड सेम नहीं होगा तो ये बीचों बीच नहीं होगा, एंगल बाइसेक्टर पे नहीं होगा। ठीक है, ये केवल एंगल बाइसेक्टर पर बीचों बीच तब होगा जब दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम होगा। और यदि ऐसा हुआ तो एक एक्सिस अपने से बाय डिफॉल्ट ये लेना और एक परपेंडिकुलर लेना। ठीक है, मैं छोटा छोटा तरीका बता रहा हूं। और क्योंकि इधर ही होगा तो बताओ इसको इधर तोड़ोगे तो कितना आएगा? तोड़ना सिखाया हूं कंपोनेंट। जो बच्चे आज नए हैं उनके लिए, आ, उनके लिए फिर से मैं बोल रहा हूं कि जल्दी से वेक्टर जो अपलोड हुआ है वीडियो उसको जल्दी से देख देख के आगे बढ़ जाओ और जल्दी से यहाँ पे पहुंचो। हालांकि मैं ट्राई कर रहा हूं कि आपको फिर भी पूरा समझ में आए, जो टारगेट वाले हैं खासकर। एनीवे, सो बताओ ये दो एक्सिस है, इसको एक्स मान लिया हूं और इसको वाई मान लिया हूं। जल्दी से इसको तोड़ो, थीटा बाई टू है, इसको इधर तोड़ोगे तो कितना आएगा बताओ? L cos theta by two और इधर आएगा L sine theta by two. इसको भी तोड़ो, इसको भी इधर तोड़ो तो क्या हो जाएगा? इसको भी तोड़ोगे तो L cos theta by two होगा, इसको भी तोड़ोगे L cos theta by two होगा, तो ये हो जाएगा two L cos theta by two. और ये इधर तोड़ोगे तो L sine theta by two होगा। और वैसे भी इसे हमें सोचना भी नहीं था क्योंकि जब नेट इधर ही था, सिमेट्री से सोच चुके थे, तो क्यों ना इसको इधर रिजॉल्व कर लें, इसको इधर रिजॉल्व कर लें, इसको भूल जाएं, क्योंकि इसको तो नहीं ही आना था, तभी तो नेट इधर रहा होगा। इसको नहीं आना था, कैंसिल होना था, अपोजिट होना था, जीरो होना था, तभी तो इधर आना था। तो फटाफट इसको इधर जोड़ लो, इसको इधर जोड़ लो और two L cos theta by two ऐसे आ जाएगा, बिना उस फार्मूला का यूज किए, बिना फार्मूला का लगाए कैलकुलेशन से ऐसे सोच लेना और तुम्हें याद रहेगा। तो ये याद करने का तरीका बता रहा हूं और महसूस करने का, फील करने का, है ना, तो ये ज्यादा जरूरी है। मतलब किसी रिजल्ट को इस तरीके से देखने वाली बात ज्यादा अच्छी है बजाय इसके कि हम फार्मूला लगा के रिजल्ट निकाल लें। तो हम लोग जब भी कोई रिजल्ट आए फिजिक्स में, कहीं पे भी क्वेश्चन में, तो हम लोग वहीं न रुकें, हम लोग ये देखें क्या हम कुछ और भी सोच सकते थे, ये जो रिजल्ट आया है कुछ और भी तरीका कुछ कह रहा है, ये कुछ और भी संभावनाएँ हैं, यही क्यों आया है, इधर ही क्यों आया है, इतना ही क्यों आया है, इतने लंबे में क्यों आया है, क्या कोई छोटा मेथड है, है ना, और इसका मेमोराइज कैसे करें। तो जो, तो ब्रेन को ट्रेनिंग देना है, ब्रेन को ट्रेनिंग देना है। इसको, इसको इधर ही जब पता चल गया कि सिमेट्रिकली बीचों बीच होगा तो इसको भी इधर ही तोड़ लो और इसको भी इधर ही तोड़ लो। इसको तोड़ोगे तो कॉस ही कंपोनेंट होता है, so L cos theta by two, इसको भी इधर ही तोड़ लो, L cos theta by two, तो आंसर है two L cos theta by two. Krishna Keshav, क्या last topic once more means what? इतना अच्छे से तो समझाया। मैं कहा कि जब रिजल्ट जान गए सिमेट्रिकली, कहा था कि सिमेट्री बहुत जरूरी है, तो बीचों बीच है, so this is L cos theta by two, L cos theta by two, ये कैंसिल होना ही था तभी उधर रिजल्टेंट आना था। एनीवे चलिए आज का क्लास ओवर हुआ। हाँ, इसी में हम लोग आगे पढ़ेंगे, अगले क्लास में डिफरेंस देखेंगे और बड़े छोटे वेक्टर की बात करेंगे, बराबर की नहीं, देखते हैं कि और क्या-क्या पॉसिबिलिटी है। सो, कोई लिखा था ना कि पीएचडी करा रहे हो क्या, तो मैं तो पीएचडी ही करवाता हूँ, ठीक है, अपने लेवल में, क्योंकि मैं बार-बार बोलता हूँ कि मैं साइंस पढ़ाता हूँ, मेरे दिमाग में आईटी पीएमटी नहीं होता। हालाँकि आपका टारगेट एक गोल सेट है और वो गोल तभी अचीव होगा जब आप भूल के साइंस में खो जाएँगे। यदि आप टारगेट को याद करते हुए तैयारी करोगे तो टारगेट अचीव नहीं होगा। IIT NEET is something different from others competitions. Okay, thank you so much, good night, bye.